नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव प्रशांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हमारी चर्चा क्या थी, आज हम ऐसे सब्जेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं जिसका असर आपकी प्रैक्टिकल परीक्षाओं में भी होगा, आपकी थ्योरी परीक्षाओं में भी होगा। मतलब ये है कि ये जो हमारी बातचीत है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। आपको पेन कॉपी उठाना है और बिल्कुल तैयार हो जाना है। आप हमारे साथ किस विषय पर चर्चा कर रहे हैं, हम और हमारी जो भौतिकी के लिए सीरीज चल रही है CGBOARD EXAM series, यहाँ पे मिशन 2023 के नाम पर एप्लीकेशन जो है हमारे वहाँ एक अलग सेगमेंट मिल जाएगा जहाँ आपको सारी वीडियोस मिलेंगी। हम बातें क्या करते हैं इन वीडियोस में, तो आइए देखिए। हम, हम लोगों ने जो है इस विषय पर ऑर्स्टेड का प्रमेय, उसके बाद में बायोसेवर्ट्स का नियम, इसके बाद में धारावाही लूप की अच्छी स्थिति में, मतलब इस प्रकार से जो है हम लोगों ने बहुत सारे विषयों पर अलग-अलग चर्चाएं की हुई हैं। और इसी सिलसिले में आज हमारी चर्चा का क्या विषय रहने वाला है, आइए देख लेते हैं। आज हमारी चर्चा का विषय है चल कुंडली धारामापी। और चल कुंडली धारामापी जो है वो महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि ये जो है एक लैब एक्सपेरिमेंट है और एक लैब इक्विपमेंट है। मतलब जब भी आप जो है प्रायोगिक परीक्षा के लिए जाएंगे इसका उपयोग आपको करना पड़ेगा, जिसका नाम है गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर और गैल्वेनोमीटर को जो है हमको कन्वर्ट भी करना होता है। अगर इस, आ, <coughs> चैप्टर से जो है हमको एक आंकिक प्रश्न पूछना है तो यही वाला आंकिक प्रश्न भी पूछा जाता है। इसलिए इन सारे विषयों पर जो है, मतलब इन सारे जो है हिसाब से, मेरे तजुर्बे के हिसाब से ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है आपके लिए, क्योंकि प्रैक्टिकल परीक्षा में आपसे वाइवा भी पूछा जाएगा। तो क्या आप तैयार हैं? अगर हैं तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल यस बोल के डाल दीजिए। और इसी तरीके के आगे के वीडियोस जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो आपको तब मिलेंगे जब हमको कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स मिलेंगे। तो जल्दी से कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आइए देखते हैं कि चल कुंडली धारामापी किस सिद्धांत पर कार्य करती है। हम लोगों ने क्या देखा था कि एक, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जो है यदि हम क्या करते हैं भाई, एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक परमानेंट चुंबक लगा दिया, यहाँ पर नॉर्थ लगा दिया, यहाँ पर हम लोगों ने साउथ लगा दिया। उसके बाद में हम जो है क्या चीज़ की कल्पना कर रहे हैं, हम एक बॉक्स ले लेंगे, एक डिब्बा ले लेंगे। <coughs> यदि हम लोगों ने इसे कच्चे लोहे का लिया तो कच्चे लोहे में चुंबकीय, अ, बल रेखाएं बहुत आसानी से जो है आर पार हो सकती हैं, इसलिए हम लोगों ने कच्चे लोहे का एक क्रोड ले लिया और इस क्रोड से गुजरते हुए कुछ तार लगा दिए। इन तारों के कारण अब क्या होगा कि इसमें से जो है जब धारा प्रवाहित होगी तो ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बर्ताव करेगा। अब यहाँ पर जो है इन धाराओं का कनेक्शन भी तो देना पड़ेगा। इस कनेक्शन के लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक रिस्टोरिंग स्प्रिंग लगा के जो है यहाँ पर एक रिस्टोरिंग स्प्रिंग लगाया और इसका कनेक्शन जो है यहाँ पर एक धनात्मक, और उसी तरीके से यहाँ ऊपर जो है हम लोगों ने ब्रॉन्ज का एक वायर लिया और यहाँ मिरर रखने के बाद में इसका कनेक्शन ऋणात्मक सिरे के लिए या किसी भी सिरे के लिए जो है हम लोगों ने कर दिया। अब ये जो कनेक्शन आप देख रहे हैं इसमें जो है जब हम बाहर से तार लगाएंगे तो क्या होगा कि तार इसके <coughs> तार से प्रवाहित धारा इस कुंडली से भी प्रवाहित होने लगेगी। इस कुंडली में प्रवाहित धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, जो कि पहले से उपलब्ध चुंबकीय क्षेत्र के कारण एक बल आघूर्ण को अनुभव करेगा। इस बल आघूर्ण का मान निकालने के लिए हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने देखा था कि ये टाउ जो होता है, ये होता है टाउ जो होता है वो होता है N I B A sine theta. और यहाँ पर जो है इस बल आघूर्ण के कारण जो है क्या होगा कि ये घूमने लगेगा। जब ये घूमेगा तो यहाँ पर भी एक बल आघूर्ण हमको मिलेगा और ये बल आघूर्ण जो है इस आघूर्ण को रोकेगा। अब इससे हमको क्या समझ में आएगा, जैसे ही इसमें से धारा प्रवाहित होने लगेगी इस स्प्रिंग के बल कांस्टेंट के की तुलना में यहाँ पर जो है जब घूर्णन होगा तो उससे हमको प्रवाहित धारा के मान में जो भी जो है मतलब का जो परिमाण है उसके बारे में पता चल जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि गैल्वेनोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो गैल्वेनोमीटर के लिए एक लोहे का क्रोड होता है जो कि एक स्प्रिंग से कनेक्टेड रहता है और इस स्प्रिंग के दोनों ओर जो है हमारे पास में चुंबक, परमानेंट चुंबक लगे होते हैं। जब भी हम इसके दोनों सिरों को धनात्मक और ऋणात्मक धारा प्रवाहित मतलब धनात्मक ऋणात्मक हिस्सों को हम जो है बाह्य सर्किट से कनेक्ट करते हैं, इसमें धारा प्रवाहित होने लगती है जो कुंडल यहाँ पर क्रोड के आसपास लगी हुई कुंडली से प्रवाहित होकर और यहाँ पर कुल मिला के चुंबकीय बल आघूर्ण उत्पन्न करते हैं, जिस आघूर्ण के कारण ये जो कांटा लगा हुआ है यानी कि ये जो तीर लगा हुआ है वो घूमने लगता है और उससे हमें धारा के मान के बारे में पता चल जाता है। ये तो हो गया सिद्धांत और इसकी कार्यविधि। अब हमको ये समझना है कि ये एक ऐसा यंत्र है जो बहुत ही कम धारा पर सही ढंग से काम कर पाता है। यदि हम इसे बहुत ज़्यादा धारा देने लग जाएं तो ये जल कर नष्ट हो सकता है, तो इसे बचाने के लिए हमें इसे कम धारा देना पड़ता है। लेकिन अब ये जो है बिल्कुल कम धारा में गैल्वेनोमीटर कुछ इस प्रकार से काम करेगा कि आप इसे धनात्मक ऋणात्मक हिस्से में जो है यानी कि इसके दो दोनों सिरों पर जैसे ही बैटरी से तार कनेक्ट करते हैं वैसे ही ये जो है विचलन का अनुभव करता है और जैसे ही हम जो है इसको हटा देते हैं ये विचलन समाप्त हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर ये एक स्प्रिंग की कॉइल लगी होती है। अब इसका जो है उपयोग हम लोगों ने समझ लिया कि यह धारा किधर से किधर प्रवाहित हो रही है, उस ओर विचलन दिखाने लग जाएगा। लेकिन धारा के मान को या अधिक धारा के मान को मापने के लिए हमें, हमें इसमें कुछ बदलाव लाने पड़ते हैं। वो बदलाव कैसे हैं, आइए देखते हैं। शंट क्या होता है? शंट जो है गैल्वेनोमीटर के साथ में लगाया हुआ वह प्रतिरोध है जो इसमें एक विशेष प्रभाव उत्पन्न करता है, ताकि ये या तो ज़्यादा धारा का मापन कर सके या विद्युत विभव का मापन कर सके। फिर से शंट क्या होता है? शंट गैल्वेनोमीटर के साथ में लगाया हुआ वह बाह्य प्रतिरोध है जिसके कारण इसकी प्रवृत्ति में परिवर्तन होता है और ये अधिक धारा या अधिक विभव के मापन में सक्षम हो जाता है। शंट का उपयोग कैसे करते हैं? शंट का उपयोग करने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे अमीटर की। इसे प्रदर्शित कैसे करते हैं? ए से। अमीटर क्या होता है? किसी भी परिपथ में प्रवाहित धारा के मान को नापने के लिए अमीटर का उपयोग किया जाता है। अमीटर का उपयोग का सिद्धांत क्या है? शंट का सिद्धांत है। इसमें क्या होता है, देखिए कि मान लेते हैं कि इस परिपथ में आई धारा प्रवाहित हो रही है, लेकिन हमारा गैल्वेनोमीटर वो बहुत ही कम धारा पर ही काम कर सकता है। ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे कि <clears throat> हमारे गैल्वेनोमीटर के समांतर में हम एक प्रतिरोध लगाएंगे और इस प्रतिरोध को लगाते ही आई दो धाराओं में विभक्त हो जाएगा, पहली धारा आई जी और दूसरी धारा I S. यदि हम इस प्रकार से प्रतिरोध को लगाएं कि बाह्य परिपथ से गुजरने वाली धारा बहुत ही अधिक हो, यानी कि आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में बाह्य प्रतिरोध अगर कम हो, तो ऐसी स्थिति में यहाँ से कम धारा प्रवाहित होगी और ये अभी भी जो है ज़्यादा दी हुई धारा के मान को मापने में सक्षम रहेगा। इस प्रकार से हम लोगों ने अमीटर को बनाया। अमीटर में शंट प्रतिरोध उसके समांतर लगाया जाता है। दूसरी बात यह है कि शंट प्रतिरोध का मान बहुत ही कम होता है ताकि इसमें से ज़्यादा धारा प्रवाहित हो सके। और तीसरा, यह अधिक धारा के मान को मापने में सक्षम होता है। ठीक है, अमीटर के बारे में बात समझने के बाद में हमको जो है ये पता है कि यहाँ पर एक सूत्र है और वो है आर एस बटा आर जी, आर एस बटा आर जी बराबर I S बटा आई जी। और यहाँ से जो है हमको क्या पता चलेगा, हमको अगर जो है आई जी बटा I S, यहाँ पर हो जाएगा आई जी बटा I S. और यहाँ से हमको क्या पता चलेगा कि यदि हमें बाह्य प्रतिरोध का मान निकालना है, आर एस का मान निकालना है, तो हमें करना होगा आई जी गुणा आर जी बटा I S. अच्छा, हमको एक और बात पता है कि यदि हमें I S का मान नहीं पता है तो ये I S, I S धन आई जी और इन दोनों का मान मिला के आई के बराबर होता है, जो कि कुल धारा है। और हम यहाँ पर क्या लगा रहे हैं, किरचॉफ का जो है संधि का नियम लगा रहे हैं। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि I S का मान होता है I S बराबर आई ऋण आई जी, और यही सूत्र हम यहाँ पर फिर दोबारा रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा आई जी गुणा आर जी और बटा कोष्ठक में हो जाएगा आई ऋण आई जी। और इस प्रकार से हम जो है कितना प्रतिरोध शंट प्रतिरोध के रूप में लगाया जाए इसकी गणना कर सकते हैं। ये सूत्र महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको याद रखें और आपके आंकिक प्रश्नों में इसका सीधा-सीधा प्रश्न पूछा जा चुका है। आप ध्यान रखिए, पूछा जा चुका है मतलब छत्तीसगढ़ बोर्ड की परीक्षा में इसे पूछा जा चुका है, इसलिए आप इसकी एकदम अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। चलिए आइए आगे देखते हैं वोल्ट मीटर। अब वोल्ट मीटर में क्या होता है, सबसे पहले आप परिपथ में इसका उपयोग देखें। वोल्ट मीटर क्या होता है, किसी भी परिपथ में कोई भी करंट एलिमेंट जैसे कि प्रतिरोध हो तो उसके दोनों सिरों पर विभव में जो अंतर होता है उसे नापने के लिए हम जिस <clears throat> यंत्र का उपयोग करते हैं वो होता है वोल्ट मीटर। ये वोल्ट मीटर किस प्रकार से बनाया जा सकता है, तो वोल्ट मीटर बनाने के लिए हम सबसे पहले एक गैल्वेनोमीटर यानी कि चल कुंडली धारा मापी लेते हैं। इसके बाद में क्योंकि यह बहुत ही कम विभव पर जो है, मतलब बहुत ही कम धारा पर कार्य करता है, तो ज़्यादा विभव नापने के लिए हम इसके समान, इसके श्रेणी क्रम में शंट प्रतिरोध लगा देते हैं और श्रेणी क्रम में शंट प्रतिरोध लगा देने के बाद में हमें यहाँ पर विभव नापने की क्षमता मिल जाती है। विभव नापने की इस क्षमता के लिए सूत्र क्या है भाई, यहाँ पर होगा आर आर वी बराबर यहाँ हो जाएगा वी बटा आई जी ऋण आर जी। तो इस तरीके से जो है जब हम यहाँ पर जो है कितना हमें किस रेंज में विभव नापना है वो वी यहाँ पर हो गया। यहाँ से प्रवाहित धारा का मान आई जी हो गया। आर जी जो है ये इसके आंतरिक प्रतिरोध के बारे में बात कर रहा है, किसके, गैल्वेनोमीटर के, तो आर जी जो है उसका मान हो गया। और आर बी जो है ये वो प्रतिरोध है जिसे हम इसके साथ लगाएंगे तो इसकी क्षमता में वृद्धि होगी। आपसे मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये सूत्र आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारे छत्तीसगढ़ की बोर्ड परीक्षा में इससे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा जा चुका है। तैयारी अच्छे से कीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं। <coughs> अब हम बात करेंगे सुग्राहिता की। भाई हम यहाँ पर बात कर रहे हैं टॉर्क। ये टॉर्क हम लोगों ने कहाँ पढ़ा, ये वही टॉर्क है जो कि जो है N B I A cos alpha. ये कहाँ से उत्पन्न हुआ, ये उत्पन्न हुआ जब हम लोग जो है देखिए यहाँ, यहाँ अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर जो है चुंबकीय ध्रुव है, उत्तर है और दक्षिण है। अब यहाँ पर ये जो हमारी एक लंबाई है, ये जो है लंबाई एल हो गई, और इनके अब यहाँ पर क्या देखेंगे कि भाई हमारा जो कॉइल है वो इस तरीके से रखा हुआ है और यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र इस तरीके से है, तो इनके बीच में जो है कुल मिला के टॉर्क लगाने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो है इनके बीच का कोण देखेंगे। यदि ये कोण यहाँ से थीटा निकालते हैं तो हमको जो है इसकी प्रभावी लंबाई कैसे मिलेगी, इसकी प्रभावी लंबाई मिलेगी अगर ये लंबाई L है, किसकी, कॉइल की लंबाई यदि L है तो यहाँ यहाँ पे हमको L cos theta मिलेगा और इसलिए N B I A cos theta जो है हमको कुल मिला के टॉर्क यानी कि <coughs> ये जो है बल आघूर्ण का मान मिल गया किसके लिए, चल कुंडली धारा मापे के लिए एक चुंबकीय क्षेत्र में। अब ये के अल्फा क्या है, ये के अल्फा जो है वो उस स्प्रिंग के बारे में है जिसमें जो जो है इसको रिस्टोर करने के लिए हम लोगों ने उपयोग किया है। ये वाला जो कुंडली यानी कि ये वाला जो कॉइल लगा है, स्प्रिंग लगा हुआ है, या यहाँ पर देखिए ये वाला जो स्प्रिंग है ये एक बार इसके घूम जाने के बाद में इसको वापस अपनी पुरानी स्थिति में लाने के लिए लगाया गया है। इसका जो <coughs> इसका जो कुल मिला के टॉर्क निकलेगा वो हो जाएगा के अल्फा। तो अब जो है हम लोगों को दो सूत्र पता चल गए, क्या क्या भाई, यहाँ पे पहला सूत्र है ये है कि N B I A N B I A cos alpha, और यहाँ पर ये किसके बराबर है, के अल्फा के। तो यहाँ से जो है हम लोग देखेंगे तो ये हो जाएगा अल्फा बटा कॉस अल्फा बराबर अल्फा बटा कॉस अल्फा बराबर एन बी आई ए बटा के। और इस तरीके से हम जो है प्रति एकांक धारा के लिए जो है कितने कोण में बदलाव हो रहा है उसकी गणना कर सकते हैं। ये सूत्र ही इसकी सुग्राहिता के लिए उपयुक्त है, ठीक है। तो अब जो है यहाँ पर अगर हम वोल्टेज के लिए जो है देखना चाहें, क्योंकि ये धारा के लिए है, वोल्टेज के लिए देखेंगे तो बटा आर करेंगे, तो यहाँ पर भी बटा आर कर देने से हमको वोल्टेज सुग्राहिता के बारे में भी पता चल जाता है। इस तरीके से हम लोगों ने थ्योरी पार्ट इस चैप्टर का कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद में हम पूर्व प्रश्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों के ऊपर ध्यान देंगे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।